नमस्कार लोग्सवर टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ रिक्ता खबरों में आगे बढ़ेंगे मगर उससे पहले सुर्ख्यों पर एक नजर रेट से नहीं भरा पेट तो अर्पा से निकाल रहे चिल्सी पत्थर परिया वरन को हो रहा नुकसान सौदीन का भ्यान टीवी और कुष्ट रोग की करे का पहचान के इंदे राजमंत्री ने रवाना किया प्रचार वाहन और मुम्बत्ती जलाकर अमर जवान समारक को बूला शहर धूल दूसरीत होकर उपेक्षा का शिकार तो ये थी सुर्ख्यार अब खबरे विस्तार से अर्पा नदी में अवेत खनन की गटिवीधिया बढ़ती जा रही है नदी किनारे गहरे और खतरनाग गढ़े बन गए है आज खनन माफियाओं के निशाने पर है ये नजारा है बिलास्पुर के अर्पा नदी का जो अब खनन माफियाओं का गड़ बन चुका है स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के नाम पर यहां रेत, मिट्टी और अब चिलफी पत्थर का भी अवेद उत्खनन धड़लने से किया जा रहा है नदी के कई हिस्सों में बड़े बड़े जान लिवा गड़े बन गए हैं जो इस्थानी लोगों के लिए मुसीबत का सबब है स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहट सणक निर्मान के लिए नदी किनारे से मिट्टी निकाली जा रही थी लेकिन ठेकेदारों के हुसले इतने बुलंद हो चुके हैं कि अब वो नदी के बीचों बीच चिलफी पत्थर का भी खनन करा रहे हैं इसका सीधा असर पर्यावरन और नदी के बहाओ पर पढ़ रहा है खनीज विभा के दावों के बावजूद खनन माफिया दिन दाहरे नदी को नुकसान पहुचा रहे हैं अधिकारी सिर्फ रेट से भरे ट्रैक्टर पकड़ने तक सिमित हैं लेकिन असल समस्या पर उनकी नज़र नहीं पढ़ रही इस्थानी निवासियों का कहना है कि माफियाओं की इस हरकत से नदी के कटाओ और बहाओ को गंभी रूप से प्रभावित किया है अरपा नदी की छाती चीर कर चिलफी पत्था निकाला जा रहा है लेकिन प्रशासन अब भी मौन है समय रहते अगर इस तरह के अवध उत्खनन पर रोग नहीं लगाई गई तो परयावरणियन संतुलन बिगड़ सकता है कलेक्टर अवनीश कुमार शरण ने DMF शाशी निकाई की बैठक में भारत सरकार द्वारा जारी नए मार्ग दर्शिका की जानकारी दी केंद्र शहरी विकास राजिय मंत्री तो खनसाहू, विधायक धर्मजित्सी, अटल शिवास्तव, दिलिपलहर या शुशान शुकला बैठक में शामिल हुए इस दोरान कलेक्टर ने नियमों के बदले प्रावधानों से सदस्यों को अफगत कराया उन्होंने बताया कि अब खदान के 15 किलो मीटर दायरे को प्रत्यक्ष खनन प्रभावित छेत्र और 25 किलो मीटर इलाके को अप्रत्यक्ष प्रत्यक्ष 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 जोन में आता हो तो उसका सर्वेकर संबंदित जीलों को रिपोर्ट दी चाए और 20 करोर के कारियों के लिए राशी जारी की गई बेमेतरा, जानजीर और सुरसपुर के लिए तो ये जो चार जिलों को मिला है ये बड़ी सवगात है शहीदों और योध्याओं के समान में प्रत्येकवर 7 दिसंबर को ससस्त्र सेना जंडा दिवस मनाया जाता है इस अफसर पर शनिवार को जिला सेनिक कल्यान बोर्ट कारेले में कलेक्टर अवनिश कुमार शरण ने सेना की वीरतावस सेवा को सलाम किया है कलेक्टर और S.P. समेत अन्य अधिकारियों ने जंडा खरीद कर सेनाओं के कल्यान के लिए आर्थिक सहयोग भी किया जिला सेनिक बोर्ट के अधियक्ष कलेक्टर अवनिश कुमार शरण ने कहा कि शसस्त्र सेना जंडा दिवस देश की सेना के प्रती कृतग्यता प्रती भदता प्रकट करनी और उनके लिए एक जुट होने का दिन है उन्होंने कहा कि यह दिवस हमें देश पर नियोचावर सेनिकों की याद दिलाता है प्रती परायंटा और हाट्षिप और एक्सलेट डिव्टी के लिए मेरिटोरिस डिव्टी के लिए आप सभी जाने जाते हैं और आप अपनी सरवोच बलिदान देकर भी इस देश की रक्षा करते हैं तो आप सभी को नमन है सलूट है मेरा सभी अधिकारी सभी निक्षे निरा में 36 गड़ अभ्यान बिलासपुर सहीत राज्य में शुरू हो गया सौध दिनों का यह सगन अभ्यान 23 मार्च 2025 तक चलेगा केंद्र शहरी विकास राज्य मंत्री तोखन साहू ने जिला कारेले परीसर से प्रचार वाहनों को हरी जंडी दिखाई इन वाहनों के माध्यम से लोगों को टीबी और कुष्ट रोग के इलाज के लिए जागरुख किया जाएगा स्वास्ति विभाग की टीम घर घर पहुँच कर टीबी और कुष्ट रोग का सर्वे करेगी साथ ही ऐसे मरीजों का सरकारी अस्पतालों में निशुल्क इलाज किया जाएगा राजी मंत्री ने पांच टीबी मरीजों को पोशन युक्त भोजन पैकेट भी वित्रित किया युजना के अंतरगत बहतर कारिक करने वाले स्वयम सेवको और कर्मचारियों को प्रशष्टी पत्र दे कर सम्मानित भी किया इस अफसर पर विधायक धरमलाल कौशिक, शुशान शुकला, अटल शिवास्तव, धरमजीत सी, दिलिप लहरिया, कलेक्टर अवनिश कुमार शरण, सीमेचो डॉक्टर अनिल शिवास्तव सहित, जन प्रतिनीदी और अधिकारी उपस्तित्ते सिविल लाइन थाना छेटर के चाटा पारा में शुकरवार की दे शाम 44 वर्ष ये महिला की लाश मिलने से इलाके में दहशत फैल गई, महिला अकेले ही रहती थी, पडोसियों ने पुलिस को इसकी सूचना दी, जाच अधिकारी ने बताया की चाटा पारा कुनेर गाडन के सामने स्थित एक घर से बद्बू आने की सूचना मिली, मौके पर पहुंची पुलिस ने मृतिका की पहचान जाया सुखनंदन गडिया के रूप में की, महिला तलाक शुदा थी, जो अकेले रहती थी, लाश करीब 4-5 दिन पुरानी बताई जा रही है, पोस्टमाटम के ब सार्वदनिक स्थान पर चाकू लहराने वाले एक व्यक्ति को तारभार पुलिस ने धर्दबोचा, पुलिस को सूचना मिली की वैभाव व्यादव पुराना बस्टें स्थिट सराब दुकान के पास धारदार हत्यार दिखा कर लोगों को डरा धमका रहा है, मौके पर बाटा में स्कूटी सवार महिला ओफिस जा रही थी, तभी एक यूवक अपनी मोटर साइकल अडा कर उसके साथ छेड़ चार करने लगा और जबरदस्ती हाथ पकड़ने की कोशिश की, महिला के शोर मचाने पर वो अपनी मोटर साइकल छोड़ कर महिला की स्कूटी लेकर बाग गया, कुछ देर बाद यूवक फिर मौके पर पहुँचा और इस बाद मोटर साइकल लेकर रफूद चकर हो गया, चकरभाटा पुलिस ने आरोपी उदेशंकर दिवांगन के खिलाफ छेड़ चार का मामला दर्च कर उसकी तलाश शुरू कर दी है शहीदों की याद दिलाता अमर जवान समारक तब तक उपेक्षित रहता है, जब तक राश्टी पर्व ना आ जाए 15 अगस्त और 26 जनवरी के अलावा, किसी बड़े घटना करम के खिलाफ एकत्र लोग यहां मुंबत्ती की रोशनी करने आते है इसके बाद यह समारक धूल सना बदहाल रहता है, कई साल पहले सौंदर यह करन किया गया था, लेकिन इसके बाद शहर की पहचान अमर जवान समारक की तरफ नगन निगम ने ध्यान नहीं दिया है आइलेंड का इस्थानों से उखड गया है, आसपस फैली गंदगी और सफाई का अभाव अमर जवानों के प्रती शहरवातियों की उदासिंता को बया कर रहा है गंगा नगर शिक्षक कॉलोनी और मंगला बस्ती तक फैला तलाब छेतरवासियों के लिए वरदान है बरसाती पानी से लबालब रहने से आसपस कई किलो मीटर में वाटर लेवल बहतर स्तिती में है मगर चारों तरफ से खुला होने के कारण तलाब असुरक्षित है जिससे यह कबजाधारियों के निशाने पर है मंगला इलाके का सबसे बड़ा तलाब फुटहा के नाम से पहचाना जाता है पार नहीं होने से इसका नाम यह पड़ा है यहां तेजी से रिहाईशी इलाके विक्सित हो रहे है इसका असर तलाब की नारे बनाए मकानों से पता चलता है जानकारी के मताबिक फुटहा तलाब में बड़े पैमाने पर मचली पालन किया जाता है यह पंचाईती तलाब है समू को ठेके पर दिया है लाखो कमाने वाले ठेका समू और तलाब समीती के सदस्यों को केवल कमाई से मतलब है आसपास फैली गंदगी और सुरक्षा में कमी से कोई लेना देना नहीं है शेहर के भीतर 4-5 एकर से ज्यादा बड़े तलाब गिंती के बच गए है मंगला का फुटा तलाब सुंदरी करण का मौताज नहीं है सुरक्षा घेरा और पच्छी निर्मान कर लाइटिंग कर दिया जाए तो अवैत कबजा और गंदगी फिलाने वालों पर रोक लग सकता है थंड की दस्तक के साथ ही बजार में हरी सबजियों की बहार आई है शहर और आसपास के इलाकों से बड़ी मातरा में ताजी हरी सबजिया शहर में पहुँच रही है लोकल आवक के बढ़ने और अच्छी पैदावार के चलते दाम सस्ता होने से ग्रहाकों के चहरे पर भी मुस्कान आ गई है ठंड के मौसम में हरी सबजियों की आवक ने मंडी से लेकर बाजार तक राउनक बढ़ा दी है मंगला, लोखंडी और निर्टू जैसे गाउं से किसान अपनी उपज लेकर शहर के बाजारों में पहुँच रहे है मौसमी सबजियों की भरमार के चलते उनकी कीमते भी गिर गई है फूल गोभी, पत्ता गोभी, पालक, मूली, हराधनिया और लालभाजी जैसी ताजी सबजियां अब बाजार में आसानी से उपलब्ध है किसानों का कहना है कि ठंड के मौसम में लोग खास तोर पर टमाटर, गोभी, भिंडी और मटर जैसी सबजियां ज़्यादा पसंद करते हैं इसी को देखते हुए इनकी खेती बड़े पैमाने पर इन दिनों की जा रही है बाजार में इस समय बैगन, भिंडी, हरा मिर्च, मेती, पालक और गवार फली जैसी सबजियां 20-40 रुपए किलो की दर से उपलब्ध है किसानों का कहना है कि इस बार ठंड के मौसम के हिसाब से सबजियों की खेती की गई है उत्पाधन अच्छा हुआ है, इसलिए बाजार में दाम कम मिल रहा है किसानों को इस बात की खुशी है कि उनकी मेहनत लोगों की घर तक पहुँच रही है और ग्रहकों को कम कीमत में ताजी सबजियां उपलब्ध है तो ठंड का मौसम अपने साथ नकेवल सर्द हवाएं बलकि सस्ती और ताजी सबजियां भी लेकर आया है ऐसे में बाजार की रोनक बढ़ गई है आप भी इस मौसम का फायदा उठाईए और अपनी रसोई को हरी भरी सबजियों से सजाईए लोगसव टीवी के लिए कैमरामेन जैसाहू के साथ भुपेंद्र राठोर की रेपोर्ट प्रदेश में बंगाल की खाड़ी से चतिसगड में नमी युक्त हवाव का आगमन हो रहा है साथी पूर्वी मध्यप्रदेश और इससे लगे चतिसगड के उपर हवा का शेतर सक्री होने की संभावना है लिहाजा आठ नो और दस दिसंबर को हलकी से मध्यम बारिश होने के आसार है मौसम विभाग के अनुसार अगले कुस दिड़ों तक न्यूंतन तापमान में किसी बड़े बदलाव की संभावना नहीं है हाला की 10 दिसंबर के बाद तापमान में गिरावट हो सकती है जिससे थंड बढ़ने के आसार है तापमान में कुछ गिरावट हुई है लिहाजा रात होते ही ठिटूरन महसूस हो रही है इससे सड़कों पर सनाटा पसरने लगा है थंड से बचने के लिए लोग अलाव का सहारा ले रहे हैं गली महल और चौक चराहों पर अलाव की गर्माहट में लोग सर्दी से रहात पाने की कोशिश कर रहे हैं सुबह के समय आसमान में कहरा चाया रहा जिसने थंड के एहसास को और गहरा दिया दिशता कम होने की वज़ा से वहांचालकों को भी परिशानी का सामना करना पड़ा स्थाने लोगों की सर्दी ने एक बर फिर से मुश्किले बढ़ा दी है गर्म कपडे और चाय के सहारे लोग थंड का आनन भी उठा रहे हैं मौसम विभाग के अनुसार आने वाले दिनों में थंड में और बढ़ोतरी होगी ऐसे में लोग पहले से ही बचाव की तैयारियों में चुड गए है खंडोबा नवरात्र पर्व विदाकर मराठा परिवारों ने मनोकामना पूर्ती का आशिरवाद मांगा छे दिवसिय पर्व के दोरान नियमित पूजा पाट और अपने इश्देवता की आरती कर यथा शक्ती भोग अर्पित किया बिलासपूर में मराठा समुदाय वाशिक नवरात्र के छे दिनों का उत्सव अपने घर पर श्रद्धा और उत्सा से मनाता है इस दोरान प्यांज लेसून का त्याप कर घर में पूरी तरह सात्विक भोजन पकाया जाता है उनके अनुईयाईों ने कहा अराध्य बाबा खंडोबा भगवान शिव के अफ्तार के रूप में पूजे जाते हैं इसके बाद से शुरू होगा तो जुलाई तक चलता है जुलाई से फिर बंद होगा एक अधश्य तक शंकर भगवान के अवतार है और जेजूरी में इनका प्रमुक मंदीर है वहां हम लोग सब को अपनी कुल देवता करके सभी जाते हैं जिसका जैसा जमता है वैसे और हल्दी कम हत्वा है अवेग शराब के एक मामले में कोतवाली पुलिस ने आरोपी के खिलाफ कारिवाई की है पुलिस ने मुबीर की सूचना पर टिकरापारा में दबिश दे कर आरोपी से 17 पाव देशी प्लेज शराब और बियर जब्त किया है आरोपी सुमित उर्फ चुन्नी खटिक के एक के तहट कारिवाई की है शनिवार को जैसे ही पुलिस को शराब की अवेद बिकरी की भनक लगी इस पर पुलिस मौके पर पहुँच कर आरोपी सुमित को शराब समेद गिरस्तार कर लिया रेलवे प्रशाशन द्वारा अधोसन रचना विकास कारियों को तेजी से पूरा करने के उद्देश से दक्षिन पूर्व रेलवे के राची रेल मंडल और इस्ट कोस्ट रेलवे के खुर्दा रेल मंडल में ट्रैफिक कम पावर ब्लोक लिया जाएगा राची रेल मंडल में यह कारिय बारा से 26 दिसंबर तक चलाया जाएगा जबकि खुर्दा रेल मंडल में 7 और 8 दिसंबर को कारिय किया जाएगा इसके कारण हैदराबाद पटना स्पेशल अठारा दिसंबर, माल्दा सूरत एक्सपेस 21 दिसंबर और रक्सॉल सीकंदराबाद एक्सपेस 17 दिसंबर को परिवर्तित मार्ग से राउर केला, मूरी, कोटशिला होकर चलेगी इसके अलावा पूरी वलसाड एक्सपेस को 8 दिसंबर को 4 घंटे 50 मिनिट की देरी से पूरी से रवाना किया जाएगा